professional makeupcourse का डे सेवन है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ face contouring. All types of face contouring कैसे होगी और कैसे कैसे आप अपने शेप को डिफाइन कर सकते हैं, ऑल फेस टाइप की डिटेलिंग बताई जाएगी। कौन से फेस टोन के साथ कौन सा कंटूरिंग शेड यूज़ कर सकते हैं, लिक्विड कंटूरिंग या पाउडर कंटूरिंग, कौन सी कंटूरिंग बेस्ट है। आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। Don't miss it. This is me Ambreen Kashif, welcome back my new video. I hope you are doing well. अस्सलाम वालेकुम। आज हम फेस कंटूरिंग को डिस्कस करेंगे। तो एक्चुअली फेस कंटूरिंग होती क्या है? फेस कंटूरिंग हमारे मतलब फेस पर शेडो, शेडो क्रिएट करने को हम फेस कंटूरिंग कहते हैं। जब हम बेस की एप्लीकेशन करते हैं तो हमारा जो फेस होता है जस्ट लाइक अ कैनवस सफ़ेद हो जाता है। हमारे चेहरे के जो फीचर्स होते हैं वो हाइड हो जाते हैं। अपने चेहरे के फीचर्स को इन्हेंस करने के लिए हम फेस कंटूरिंग करते हैं एंड अदरवाइज फेस कंटूरिंग हम करते हैं अपने फेस के फ्लॉज को ख़त्म करने के लिए। कुछ लोगों के आप देखें चिक्स ज़्यादा इन्हेंस होते हैं, किसी का फोरहेड ज़्यादा ब्रॉड होता है, किसी की चिन ज़्यादा निकली होती है, किसी की डबल चिन होती है, तो उनके जो फेस के फ्लॉज होते हैं उसको भी हाइड करने के लिए हम फेस कंटूरिंग करते हैं। It's that clear? Contouring सीखने से पहले सबसे पहले हम ये क्लियर कर लेते हैं कि कौन से फेस टोन के साथ कौन सा हम कंटूरिंग शेड यूज़ करेंगे, ठीक है। मेरे पास ये क्रिस्टीन की किट है आपके सामने। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर किसी की स्किन टोन जो है फेयर है, ठीक है, अगर उनकी स्किन टोन फेयर है तो हम जो कंटूरिंग शेड यूज़ करेंगे वो लाइट ब्राउन शेड यूज़ करेंगे, डार्कर नहीं लगाएंगे, क्योंकि अगर ऑलरेडी उसकी स्किन ब्राइट है तो वो डार्कर बहुत बुरा लगेगा। और डार्क ब्राउन या ब्राउन टोन पे या वेटिश शेड पर हम जो बेज टोन होती है उस पर हनी टोन थोड़ा सा डार्कर भी यूज़ कर लेंगे तो वो भी चलेगा। थोड़ा सा dark shade, dark brown shade भी यूज़ कर सकते हैं हम बेज टोन पर या डार्क, डार्क टोन पर। देखिए अगर किसी का ब्राइट है कलर टोन है, फेयर है और उसे हम डार्कर लगा देंगे तो बहुत अजीब लगेगा, लाइंस क्रिएट होती हुई दिखेंगी अजीब। तो इन पे ये लाइटर टोन का ब्राउन शेड लगाएंगे ताकि नॉर्मल भी लगे और उनके स्किन के जो फीचर्स हैं इन्हेंस हो जाएं। जहाँ हमने कंटूरिंग के शेड्स देख लिया वहाँ कंटूरिंग ब्रश को भी एक दफ़ा टैली कर देते हैं। देखें ये कंटूरिंग का एक ब्रश है जो बिल्कुल कट की तरह होता है, इससे बहुत आसानी से शेड अप्लाई हो जाता है। ये देखें ये सेकंड ब्रश है, ये थोड़ा सा पतला होता है और आपके इससे भी बहुत अच्छी से कंटूरिंग होती है। तो दोनों कंटूरिंग के ब्रश में से कोई सा भी ब्रश आप बाय कर सकते हैं, ईजीली कंटूरिंग हो जाती है। बस क्लियर ये हो गया कि जो लाइटर शेड है वो फेयर पे लगेगा और जो डार्कर है वो थोड़ी डार्क टोन पे। इट्स दैट क्लियर? ये तो क्लियर हो गया ना।
अब बहुत सारे स्टूडेंट के जहन में ये क्वेश्चन आएगा कि कंटूरिंग के लिए कौन सी प्रोडक्ट बेस्ट होंगी, कौन सी प्रोडक्ट यूज़ की जाए, क्योंकि मार्केट में तो आपको पता है बहुत तरह की जो है कंटूरिंग प्रोडक्ट होती हैं। कुछ पाउडर फॉर्म में होती हैं प्रोडक्ट और जो दूसरी होती हैं वो है लिक्विड फॉर्म में। अलग अलग होती हैं, लिक्विड फॉर्म में भी होती हैं और पाउडर फॉर्म में भी होती हैं। बट मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आप पाउडर फॉर्म में यूज़ करें, क्योंकि मैं भी पाउडर फॉर्म में ही यूज़ करती हूँ और पाउडर फॉर्म में यूज़ करना ज़्यादा बेहतर होता है और एप्लीकेशन सही हो जाती है और जो बिगनर्स होते हैं वो भी ईजीली पाउडर फॉर्म में जो चीज़ होती है अच्छे से हैंडल कर सकते हैं, क्योंकि लिक्विड फॉर्म में हैंडल करना ना थोड़ा इशू हो जाता है। फेस कंटूरिंग के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में समझ लिया और अब हम आते हैं faceshapes की तरफ कि faceshapes कितने टाइप्स की होती हैं। तो सबसे पहले हम फेस शेप को नोट डाउन कर लेते हैं, फिर उसके बाद जो है ना हम आगे अपनी वन बाय वन हर फेस की कंटूरिंग सीखेंगे। मैंने अपने फर्स्ट लेक्चर में या सेकंड लेक्चर में आपको बताया था कि ओवल शेप वो आइडियल फेस शेप होती है जो तमाम शेप्स को उसकी तरह हमें शिफ्ट करना होता है, उस आइडियल शेप की तरफ कन्वर्ट करना पड़ता है। Oval shape is the ideal shape of makeup. हाँ जी, अब फेस की कितनी टाइप्स होती हैं, उनके नेम्स क्या क्या हैं, तो हम भी कंप्लीट नोट डाउन कर लेंगे हम कि तमाम डिटेलिंग बताएंगे कि कौन कौन से होते हैं। फर्स्ट जो है वो है ओवल, सेकंड जो है वो है ऑब्लोंग, और जो थर्ड है वो है रेक्टेंगल, और फोर्थ है वो है round, round face fourth. Fifth जो है वो है स्क्वायर फेस, और सिक्स है इंटरवेट ट्रायंगल, सेवन है डायमंड फेस टाइप, और प्लीज़ एट जो है ना वो लिखने से कट गया है, कैमरे में नहीं आया है, वो है हार्ट शेप टाइप, लिख लीजिए। और नाइन्थ वो है ट्रायंगल। तो ये नाइन कंप्लीट शेप्स हैं, उनके बारे में मैं एक एक के बारे में आपको डिटेल से बताऊंगी कि कैसे इनकी कंटूरिंग करनी है। सारे फेस टाइप आप नोट डाउन कर लीजिए। अब ओवल शेप के बारे में तो आपको पता है कि oval is the ideal shape, वो थोड़ा सा एग कितना होता है, ऑब्लोंग शेप होता है थोड़ा काफ़ी लंबा। रेक्टेंगल के बारे में भी बताऊंगी। राउंड शेप आपको पता है कि राउंड होता है, एंड स्क्वायर शेप की अगर आपको कंटूरिंग देखनी है ना तो मेरे चैनल पे आपको कंटूरिंग की जो वीडियो मिलेगी ना वो आपको मेरे मॉडल का स्क्वायर फेस
कंप्लीट वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। बाकी डायमंड शेप, हार्ट शेप और ट्रायंगल को भी एक वन बाय वन करके हम डिस्क्राइब करेंगे। तो चलें एक एक करके हम इसको डिस्क्राइब करना शुरू करते हैं।
सबसे पहले जो फेस शेप्स को हम डिस्क्राइब करेंगे वो है ओवल शेप। और ओवल शेप के बारे में आप सब जानते हैं कि वो जस्ट लाइक एग होता है। तो चलें सबसे पहले मैं फेस शेप ड्रॉ कर लूँ। देखें माजरत के साथ फेस वैसा ड्रॉ नहीं होगा, बट मैं करने की कोशिश कर रही हूँ। आइज़ बना देती हूँ, पहले आईब्रोज़ बनाती हूँ, आइज़ बनाती हूँ। आइज़ ओपन नहीं नहीं आइज़ ओपन छोड़ दीजिए, आइज़ बंद ही कर देते नहीं तो फिर लेंसेज भी डालने पड़ जाएंगे मुझे इनको। तो <laughs> आज देखते हैं इनका फेस बनता कैसे है। ओवल शेप तो आइडियल फेस शेप होती है, इसको इतनी ज़्यादा कंटूरिंग की ज़रूरत होती ही नहीं है। अगर इसमें आपका फेस या आपका फोरहेड थोड़ा ब्राउड है तो उस पर थोड़ी सी आप फोरहेड पे कंटूरिंग कर लीजिए, अगर है तो कर लीजिए, वैसे नेसेसरी नहीं है। और, और हल्की सी चीक बोन पे हम कंटूरिंग करेंगे ताकि चीक्स के जो फीचर्स हमारे बेस लगने के बाद हाइड हो गए हैं वो इनहेंस हो जाए, that's it. इसको बाकी इस फेस पे और ज़्यादा कंटूरिंग करने की नीड नहीं है।
अब इसके पॉइंट्स भी नोट डाउन करते जाएं कि अगर आपका ओवल शेप है तो उसके थ्री पॉइंट्स हैं जिसकी हमें कंटूरिंग करनी है। एंड सेकंड जो है वो है राउंड फेस। चलें जी राउंड फेस भी बना लेते हैं। अब जस्ट लाइक एक राउंड फेस है, ठीक है, वो पूरा राउंड है, उसे हमें आइडियल फेस की तरह कन्वर्ट करना है, ओवल शेप के हिसाब से लेके आना है। अब हम इसे कंटूरिंग कैसे करेंगे, हम इसे जो जबकि ये ओवल शेप की तरफ आ जाए, हम इसके फोरहेड पे थोड़ी सी कंटूरिंग करेंगे और हम इसे करेंगे चिक्स पे थोड़ी सी edge wise corner, ear to nose के कॉर्नर से खड़ी कंटूरिंग करेंगे और हम उसकी करेंगे चिन पे कंटूरिंग ताकि थोड़ा सा ये लंबाई में आ जाए, थोड़ा सा ओवल लुक में आ जाए। इसे नियर टू ओवल ही। इसके कितने पॉइंट्स हैं, one two three four, four इसके पॉइंट्स हैं। पॉइंट नोट डाउन करते रहिएगा। अब ये हमारे कंटूरिंग एरिया है, बाकी जो फेस पे बचता है वो हम जो उसके हाईलाइटिंग एरिया है, इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको हाईलाइटिंग एरिया पे भी वीडियो मिलेगी इंशाल्लाह। नंबर थ्री जो आपका फेस टाइप है वो है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल कैसा होता है? रेक्टेंगल आपको पता है ना कि दो जो उसके साइड्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, दो बड़े होते हैं, तो रेक्टेंगल शेप आपको दिख रही होगी। तो चलें जी रेक्टेंगल शेप बना दिए। देखिए रेक्टेंगल में जो ना इनके फोरहेड के पास इनके चौकोर सा फोरहेड होता है, तो जो इनके कॉर्नर्स है ना इसको हमें थोड़ा सा राउंड में लाना है। तो हम इनके फोरहेड पे ऐसा क्रॉस के अंदर कंटूरिंग करेंगे और इनकी जो चिन होती है, चिन और चिक्स की जो हमारी हड्डी होती है उस पर हम कंटूर करेंगे ताकि इनके फेस पे थोड़ा सा ओवल लुक आ जाए। हमें हर शेप को नियर टू ओवल लेके आना है, बस इतना समझ लीजिए। तो इनके जो पॉइंट्स कितने हुए, one two three four, four points हो गए हमारे रेक्टेंगल फेस की कंटूरिंग के। जी फोर्थ जो फेस शेप है वो है स्क्वायर फेस शेप और हम स्क्वायर फेस शेप को ड्रॉ करते हैं।
Square face shape just like ये होती है, मैं आपको पिक्चर से भी दिखा रही हूँ।
अच्छा जी, स्क्वायर फेस पे कहाँ कहाँ कंटूरिंग होनी है? इनकी फोरहेड पे कंटूरिंग करेंगे और हम ये फोरहेड के साइड्स पे कंटूरिंग करेंगे क्योंकि इनके जो एजेस होते हैं इनको कंटूर करना है। फिर जो कंटूरिंग करेंगे हम इनके चीक बोन पे, क्योंकि स्क्वायर फेस है तो हमें इनकी चीक बोन पे भी कंटूरिंग करनी पड़ेगी। अब इनकी जो चिन बोन है वो भी स्क्वायर में होती है, तो उसको थोड़ी सी ओवल शेप में लाने के लिए हम इनकी चीक बोन को भी कट करेंगे, क्योंकि इनका चेहरा जो होता है स्क्वायर होता है, उसको ओवल शेप में लाने के लिए हम इनकी चीक बोन को यहाँ से कंट्रोल करेंगे और इनकी चिन को भी कंट्रोल करेंगे। तो इनकी जो कंटूरिंग के पॉइंट्स होते हैं वो हैं एट पॉइंट। तो सबसे ज़्यादा मेरा ख्याल है इन्हीं के कंटूरिंग पॉइंट्स होते हैं। अच्छा, अगर आपको स्क्वायर फेस की कंटूरिंग देखनी है तो मेरे चैनल पर स्क्वायर फेस की कंप्लीट कंटूरिंग आपको मिल जाएगी, क्योंकि मेरे मॉडल का जो चेहरा था वो स्क्वायर था और मैंने इसको पूरी कंटूर किया हुआ है। आप मेरे चैनल पे जाइए और वहाँ पर जो आप कंटूरिंग की एक वीडियो है वो पूरा देख लीजिए, तो आपको पता चलेगा कि स्क्वायर फेस की कंटूरिंग कैसे करते हैं। पांचवी जो शेप है वो है इन्वर्टेड ट्रायंगल और ये शेप थोड़ी डिफरेंट है। देखें ये शेप कुछ ऐसी दिखती है, लेकिन इनकी चिन थोड़ी चोंच निकली होती है नीचे चिन की। और ऐसी हम तमाम शेप्स को क्या करना है, ऑल शेप टाइप को नियर बाय हमें क्या करना है, ओवल शेप के करीब लेके जाना है। तो बस हमें बस हर शेप टाइप को देखना है कि उनका फेस को हम किस तरफ ओवल ओवल शेप की तरफ लेके जाएं। अच्छा जी, इस फेस की कंटूरिंग हमें कैसे करनी है कि हमें इनके फोरहेड पे जो कंटूर करना है, हमें फोरहेड टू एयर तक लेके आना है, ठीक है। और इनकी जो चिन बोन है उसकी कंटूरिंग करनी है और चिन पे भी कंटूरिंग करनी है, क्योंकि आपने इनका फेस देखा होगा थोड़ी सी चिन जो होती है इनकी चोंच वाली होती है। तो हमने इनके फेस को कंटूर करना है। इनके जो पॉइंट्स हैं इनके फाइव पॉइंट्स हैं, one two three four five. तो इनके जो कंटूरिंग पॉइंट्स हैं वो हैं फाइव।
सिक्स जो शेप है वो है डायमंड शेप। डायमंड तो जस्ट आपने देखा होगा कि ऊपर से राउंड होता है और नीचे से उसकी चोंच सी बनी होती है। तो उसको हम शेप कैसे देंगे, हमें इसके फोरहेड पे करना पड़ेगा कंटूरिंग और फोरहेड के साइड्स पे हमें इसकी कंटूरिंग करनी होगी और हमें इनकी जो चिन चिक्स एरियाज़ पे भी करना पड़ेगा, क्योंकि हमें इनको थोड़ा सा शेप मिलाना, थोड़ा चौड़ा फेस होता है, ऐसे जो फेस होते हैं थोड़े चौड़े होते हैं, तो इनके चिन की जो चिन बोन है उस पर भी हमें कंट्रोल करना होगा और इनकी चिक पे भी, और सॉरी इनकी जो चिन है नीचे उस पर भी करना पड़ेगा, क्योंकि हमें इसको पूरा शेप में लाना पड़ेगा। तो देखें जो इनके पॉइंट्स बनते हैं वो हैं एट।
इनके ये एट पॉइंट्स हैं, तो डायमंड शेप की जो हमें एट पॉइंट्स हैं इनकी कंटूरिंग करनी पड़ेगी। एट शेप है वो है हार्ट शेप। हार्ट शेप आपने देखी होगी कि उनकी ना जो फेस होते हैं या चोंच सी बनी होती है हेयर से, और इनकी जो फोरहेड होता है उसकी शेप ऐसी राउंड में होती है, जस्ट लाइक अ हार्ट, ठीक है। और नीचे थोड़ा सा फेस थोड़ा लंबा होता है। इनकी कंटूरिंग कैसे करेंगे? इनके हम फोरहेड पे कंटूरिंग करेंगे, फोरहेड के साइड्स पे हम उनको शेप देने के लिए, और फिर हम इनके चीक बोन पे कंटूरिंग करेंगे, जो चीक बोन का एरिया होता है उस पर कंटूरिंग करेंगे, और जो इनकी चिन होती है हम इनकी चिन को कंट्रोल करेंगे क्योंकि इनकी चिन काफ़ी लंबी होती है। तो ये जो है फाइव पॉइंट्स जो होते हैं हमें इसकी कंटूरिंग करनी होती है। अच्छा जी, नाइन्थ जो शेप है वो है ट्रायंगल शेप। कुछ फेसेस ऐसे होते हैं जो ट्रायंगल के जैसे होते हैं, उनके फोर हेड पे हमको कंटूरिंग करनी है, फोर हेड के साइड्स पे कंटूरिंग करनी है। हम भी इनकी अगर ये आपके चीक बोन की, चिन बोन की जो अगर बोन निकली हुई है तो उस पर भी हमें कंटूरिंग करनी पड़ेगी। तो उनके जो कंप्लीट जो पॉइंट्स हैं ना वो इनके सिक्स पॉइंट होंगे इनके फेस की कंटूरिंग के। अच्छा जी, ये हो गई हमारी कंप्लीट फेस कंटूरिंग। इस वीडियो में हमने जस्ट अपने तमाम फेसेस की कंटूरिंग सीखी है। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम कंसीलिंग और हाईलाइटिंग पे आएंगे कि कौन कौन से एरिया को हमें हाईलाइट करना है। जस्ट अभी हमें हमने Contour करना सीखा है फेस को, नेक्स्ट में हम हाईलाइट करना सीखेंगे। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिलती रहेंगी।